चूँकि यह आपके लिए पहली बार है, इसलिए आपको दिखाने के लिए मैं कॉन्टैक्ट लेंस लगा रही हूँ। पर लेंस को छूने से पहले मुझे साबुन और पानी से अपने हाथ धोने होंगे।
हाँ किसी भी संक्रमण से बचने के लिए ना?
हाँ मैम, प्लीज़ आइए। मैडम, ये कॉन्टैक्ट लेंस नए हैं, इसलिए ब्लिस्टर पैक में बंद हैं।
दाईं आँख से शुरू करना है।
हाँ मैम, ये याद रखना बहुत ज़रूरी है कि आपको पहले दाईं आँख वाला ब्लिस्टर पैक खोलना है। अब हम ब्लिस्टर पैक से कॉन्टैक्ट लेंस बाहर निकालेंगे। उसे अपने दाएँ हाथ की तर्जनी उंगली पर लें, फिर उसे बाएँ हाथ के हथेली पर रखें। ठीक इस तरह। चूँकि ये एकदम नए हैं, इसलिए इसे साफ करने की ज़रूरत नहीं है। एक बात याद रखना ज़रूरी है कि अपने आंखों में लगाने से पहले आपको इसे हमेशा साफ करना चाहिए। प्लीज़ चश्मा निकालिए। अब मैं आपके दाईं आंख में लेंस लगाऊंगी। मैम, धीरे से अपनी आंखें बंद कीजिए। खोलिए। अब ऊपर देखना, नीचे, बाएं, दाएं। आपको लेंस से परेशानी तो नहीं ना?
हाँ ज़्यादा तो नहीं पर मुझे ऐसा लग रहा है आंखों में कुछ है।
हाँ, ये पहली बार होने वाली सामान्य प्रतिक्रिया है। कुछ ही समय में आपको ठीक लगने लगेगा। अब जब मैंने आपको दाएं आंख में लेंस लगाना सिखा दिया, आप बाएं ट्राई करना चाहेंगे? ज़रूरत पड़ी तो मदद कर दूंगी। आंखें बंद करें, खोलो। बहुत अच्छे। तो अब मैं आपको बताऊंगी लेंस निकालते कैसे हैं। मेरे निर्देशों का पालन करें, आपको समझ जाएगा, ठीक है? तो लेंस लगाने से पहले साबुन और पानी से हाथ धोना ज़रूर याद रखना, ओके? शुरू करेंगे लेंस केस से। इनमें थोड़ा ताज़ा कॉन्टैक्ट लेंस सोल्यूशन भरें, बाएं और दाएं दोनों में।
बढ़िया। ये ज़रूर याद रखना कि हर एक यूज़ के बाद सॉल्यूशन बदलना बहुत ज़रूरी है।
आ, ओके।
ओके, तो क्या आप लेंस निकालने के लिए तैयार हैं अब? मेरे निर्देशों को ध्यान से सुनिए।
ज़रूर, हमेशा दाईं आँख से पहले।
हाँ। दाएँ हाथ की तर्जनी उंगली से लेंस को धीरे से कॉर्निया से दूर खींचें। अंगूठे और तर्जनी उंगली से लेंस के किनारे पर एक छोटी सी चुटकी भरें।
आ, ये थोड़ा मुश्किल था।
चिंता मत कीजिए, धीरे धीरे आप सीख जाएँगे, पर प्रक्रिया का पालन करें।
क्या अब मुझे ये केस में रखना चाहिए?
नहीं, पहले इसे साफ करेंगे, फिर डालेंगे।
ठीक है।
बिल्कुल सही, आपने तो सीख लिया। अब इसे केस में रखें।
हाँ, ये हो गया।
बढ़िया। कृपया सुनिश्चित करें कि लेंस जब केस में रखें तो वो हमेशा बीच में रहें। यदि कभी वो किनारे में रहें तो थोड़ा सॉल्यूशन और डाल दें।
ओके।
तो क्या आप बिना डरे अपना लेंस निकाल सकती हैं?
हाँ, मुझे लगता है मैं कर सकती हूँ, पर एक दो दिन में और कंफर्टेबल हो जाऊँगी।
हाँ, बिल्कुल, पर कुछ महत्वपूर्ण बातें हैं जो जानना बहुत ज़रूरी है।
अच्छा, और वो क्या है? आ, मुझे बताएँगे?
हाँ, बिल्कुल, विजय आपको इस बारे में बता देंगे, ओके?